अध्याय आठ्वा श्लोग पंद्रह्वा गुड़हीन मनुश्यों का सुन्दर अथ्वा रुपवान होना व्यर्थ होता है जिस व्यक्ति का आचरण शील से युक्त नहीं उसकी कुल में निंदा होती है जिस व्यक्ति में किसी कारे को सिद्ध करने की शक्ती नहीं ऐसे बुद्धिहीन व्यक्ति की विद्या व्यर्थ है और जिस धन का उपभोग नहीं किया जाता वह धन भी व्यर्थ है